हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग एक्सरसाइज 2.2 पे हैं और क्वेश्चन नंबर है 5। क्या कह रहा है, if the zeros of the polynomial f x equal to में है two x cube minus fifteen x square plus thirty seven x minus का thirty are in A P. इस पॉलिनोमियल के जीरोज किसमें है, ए पी में है। फाइंड देम, हमें उन्हें फाइंड करना है। तो हम लोग ऐसा ले लेते हैं, let let a minus d, a and a plus d are zeros zeros of given polynomial given polynomial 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 fx equal to में टू एक्स क्यूब माइनस का फिफ्टीन एक्स स्क्वायर प्लस का थर्टी सेवन एक्स माइनस का थर्टी। इस पॉलिनोमियल एफ एक्स के जीरोज कौन कौन से हैं, a minus d, a and a plus d है। देख लो ये ए पी में है, a two minus a one करोगे या a three minus a two करोगे, आपका कॉमन डिफरेंस डी ही आएगा। देख रहे हैं ना। चलिए, तो ये हम लोग देख रहे हैं, ये थ्री जीरोज हैं हमारे इस पॉलिनोमियल के। तो हम लोग को पता है कि सम ऑफ जीरोज जो होगा, सम ऑफ जीरोज जो होगा वह किसके इक्वल हो जाएगा। तो सम ऑफ जीरोज आपको पता है क्या होता है, निगेटिव में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट और बाई में एक्स क्यूब का कोफिशिएंट, ये ना हो जाएगा। अच्छा, सम ऑफ जीरोज क्या हो जाएगा, तो a minus d, a and a plus d equal to में यहाँ पे फिफ्टीन बाई टू आ जाएगा। तो यहाँ देखो डी से डी आपका कट जाएगा, थ्री ए इक्वल टू में फिफ्टीन बाई टू, यानी कि यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं कि ए इक्वल टू में फिफ्टीन बाई टू इंटू में थ्री, यहाँ से कट जाएगा थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यानी ए का वैल्यू आ जाएगा फाइव बाई टू। ठीक है, चलिए अब हम लोग यहाँ पे प्रोडक्ट ऑफ जीरोज ले सकते हैं, या फिर हम लोग sum of product of its two zeros taken at two at a time, ये हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। इसके लिए हम लोग तीन जीरोज वाले क्यूबिक पॉलीनोमियल के तीन रिलेशन होते हैं ना उनके जीरोज और कोफिशिएंट के बीच में, तो कोई भी दो आप ले सकते हो। तो मैं यहाँ सेकंड वाला ले लेता हूँ कि sum of sum of the product product of the of the या ऑफ इट्स, ठीक है, ऑफ इट्स ऐसे कर देते हैं हम लोग, of its of its of its zeros zeros taken two at a time इक्वल टू में क्या होता है, तो हो जाएगा वह x का कोफिशिएंट और बाई में आपका x cube का कोफिशिएंट, यानी कि थर्टी सेवन बाई टू हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं a minus d into a plus a into में a plus d plus a minus d into में a plus d equal to में थर्टी सेवन बाई टू। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हम लोग आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम लोग a का वैल्यू फाइव बाई टू ले लेते हैं, माइनस डी इंटू में a के जगह पे यहाँ पे हम लोग फाइव बाई टू ले लेते हैं। ठीक है, प्लस फाइव बाई टू यहाँ हो जाएगा five by two plus d, यहाँ देखो five by two minus d into में five by two plus d equal to में थर्टी सेवन बाई टू। चलिए यहाँ सॉल्व करते हैं। यहाँ पे twenty five by four minus का five by two d plus twenty five by four, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई फोर ही होगा, और प्लस का फाइव बाई टू डी, और यहाँ प्लस में देखिए एक बार माइनस प्लस में तो a square minus b square करते हैं, तो इसका स्क्वायर यानी फाइव बाई टू का स्क्वायर और माइनस का डी का स्क्वायर इक्वल टू में थर्टी सेवन बाई टू। तो ये देखो ये दोनों कट जाएंगे। अच्छा अब देखो यहाँ पर ये फाइव बाई टू जो है ये भी आपका ट्वेंटी स्क्वायर हो रहा है तो ट्वेंटी फाइव बाई फोर ही होगा, तो twenty five by four, twenty five by four, twenty five by four, तो यहाँ सेवेंटी फाइव बाई फोर नहीं हो जाएगा, और माइनस का डी स्क्वायर इक्वल टू में थर्टी सेवन बाई टू। चलिए अब आगे सॉल्व करते हैं। यहाँ से minus d square equal to में हो जाएगा thirty seven by two minus का सेवेंटी फाइव बाई फोर। ठीक है, minus d square equal to यहाँ एलसीएम लेते हैं इसका फोर, इसमें से डिवाइड करेंगे आपका आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगा आपका टू, टू जाके थर्टी सेवन में मल्टीप्लाई करेगा तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ऊपर आ जाएगा सेवेंटी फोर। ठीक है, चलिए और माइनस का यहाँ इसमें से डिवाइड करेंगे वन, वन जाके मल्टीप्लाई करेगा सेवेंटी फाइव, तो minus d square equal to यहाँ से हो गया माइनस वन बाई फोर, ये माइनस माइनस कट जाएगा, स्क्वायर जाएगा रूट में और प्लस माइनस भी लगेगा। ठीक है, तो यहाँ से d का वैल्यू क्या आ जाएगा, d का वैल्यू आ जाएगा plus minus one by two, यही ना हो जाएगा। तो केस फर्स्ट लेते हैं, केस फर्स्ट लेते हैं। अच्छा केस फर्स्ट में हम लोग a का वैल्यू जो है, a का वैल्यू फाइव बाई टू था, ठीक है, a का वैल्यू फाइव बाई टू और d का वैल्यू वन बाई टू पॉजिटिव लेते हैं। तो अब जीरोज क्या होंगे इसके, जीरोज, तो हम लोग हम लोग लिखेंगे यहाँ पे फर्स्ट जीरोज, फर्स्ट जीरोज जो है वो क्या था, a माइनस डी था, यानी कि फाइव बाई टू माइनस का वन बाई टू, यहाँ एलसीएम लेते हैं टू, फाइव माइनस वन, यानी कि आ जाएगा यहाँ से two by sorry four by two, यहाँ कट जाएगा आपका टू आ जाएगा। चलिए सेकेंड जीरोज, सेकेंड जीरोज क्या हो जाएगा, तो सेकेंड जीरोज आपका है ए, तो ए का वैल्यू आपका फाइव बाई टू है, ये दूसरा जीरोज हो गया। अच्छा थर्ड जीरोज, थर्ड जीरोज क्या होगा, थर्ड जीरोज तो वो आपका ए प्लस डी हो जाएगा, यानी कि फाइव बाई टू प्लस में वन बाई टू, ठीक है। तो यहाँ पे ऐड करेंगे एलसीएम लेकर तो आपका सिक्स बाई टू कट के आपका थ्री आ जाएगा। तो हमारे zeros two, five by two और थ्री हो गया। अच्छा केस सेकेंड लेते हैं, केस सेकेंड ए का वैल्यू फाइव बाई टू और डी का जो वैल्यू है माइनस का वन बाई टू, डी दो बार आया है ना, एक बार प्लस में एक बार माइनस में, इसलिए मुझे अलग अलग केसेस लेने पड़े। चलिए तो अब देखते हैं फर्स्ट जीरोज, ठीक है। तो फर्स्ट जीरोज आपका ए माइनस डी था ना, तो five by two minus minus one by two, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ऐड करेंगे तो यहाँ पे सिक्स बाई टू कट के आपका थ्री हो जाएगा। सेकेंड जीरोज, सेकेंड जीरोज क्या होगा, तो सेकेंड जीरोज आपका ए यानी कि आपका five by two. Third zeros की बात करते हैं, थर्ड जीरोज क्या होगा इसका, थर्ड जीरोज जो हो जाएगा वह ए प्लस डी था, यानी कि हो जाएगा यहाँ five by two plus plus minus का वन बाई टू, तो यहाँ प्लस माइनस माइनस जाएगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे फोर बाई टू, यानी कट के यहाँ पे टू आ जाएगा। तो थ्री, फाइव बाई टू और टू यहाँ भी आ गया, और यहाँ भी वही आया था ऊपर, तो ये आपके तीन जीरोज हो गए, समझ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सिक्स नंबर क्या कह रहा है, find the condition that the zeros of the polynomial f x equal to x cube plus three p x square plus three q x plus r may be in A P. अच्छा हमें कंडीशन फाइंड करना है इसके लिए, इस पॉलिनोमियल के लिए, ताकि ये पॉलिनोमियल के जीरो जो हो जाए एपी में हो जाए। तो हम लोग यहाँ पे ऐसा ले लेते हैं कि let a minus d, a and a plus d are zeros, AP में कह रहा ना जी, तो zeros of polynomial of polynomial of polynomial f x equal to x cube plus का three p x square plus का three q x plus r, ठीक है। इसके ये जीरोज है, तो हमें पता है सम ऑफ जीरोज किसके इक्वल हो जाएगा, तो सम ऑफ जीरोज की बात करेंगे तो सम ऑफ जीरोज किसके इक्वल हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा यहाँ पर माइनस में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट और बाई में आपका एक्स क्यूब का कोफिशिएंट। सम ऑफ जीरोज क्या होगा, तो a minus d, a and a plus d, इन तीनों का सम है ना जी, माइनस का थ्री पी इक्वल में है, यहाँ डी से डी आपका कट जाएगा, थ्री ए इक्वल टू में माइनस का थ्री पी, ये जाएगा डिवाइड में, तो ए का वैल्यू क्या आ जाएगा माइनस का पी। तो ए जो है आपका एक जीरोज है, जीरोज है पॉलिनोमियल का, इस पॉलिनोमियल का जीरोज है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि हमारा जो ए है, ए इज अ जीरोज, हम लोग ऊपर ए देखे हैं ना, ए जीरोज माने हैं, a is zeros of polynomial of polynomial polynomial f x, ठीक है, जो पॉलिनोमियल एफ एक्स है इसका ये जीरोज है, तो उसको ये सेटिस्फाई करेगा, ठीक है, यानी कि अगर आप उसमें ए पुट करोगे तो उसका वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बात को समझे ना, एक्स क्यूब प्लस का एक्स की जगह पे मैं यहाँ रख दे रहा हूँ ए, ठीक है, तो क्या आ जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ आ जाएगा आपका ए का cube plus three P A square, ठीक है, प्लस का थ्री क्यू ए और प्लस का आर इक्वल टू जीरो। अब हम लोग ए को रिप्लेस कर देते हैं माइनस पी से, ठीक है, क्योंकि ये इसके इक्वल है, तो चलिए माइनस पी से इक्वल रिप्लेस करेंगे तो माइनस पी का cube plus three P into minus P का square plus three Q into में P plus R equal to zero. तो यहाँ से ये माइनस का पी क्यूब यहाँ प्लस का थ्री पी क्यूब हो जाएगा और यहाँ प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, यहाँ माइनस है ना जी, माइनस का पी रखे हैं तो, तो ये माइनस का थ्री पी क्यू और प्लस आर इक्वल टू में जीरो। तो यहाँ से क्या आ जाएगा आपका finally two P cube minus three P Q plus R equal to zero. ये आपका कंडीशन निकल के आ गया, समझ गए। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कह रहा है, if the zero of the polynomial f x equal to a x cube plus three b x square plus three c x plus d are in A P. इस पॉलिनोमियल के जीरोज किस में है, एपी में है, तो हमें ये प्रूव करके दिखाना है। पिछले क्वेश्चन की तरह है, तो हम लोग ऐसा ले लेते हैं कि लेट ए माइनस डी, यहाँ कैपिटल लेटर से इनको डिनोट करेंगे, क्योंकि देखिए आपके यहाँ पॉलिनोमियल में ए भी है डी भी है स्मॉल लेटर में, तो इसलिए हम लोग जो जीरो लेंगे वो कैपिटल लेटर से डिनोट करते हैं। कुछ अलग होना चाहिए ना, या फिर कुछ अदर अल्फा बीटा जो मन में है उसको आप ले सकते हो। A minus D, A and A plus D are zeros of polynomial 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 f x equal to में ए एक्स क्यूब प्लस का three b x square plus का three c x plus d, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे कहूँ कि इनके सम ऑफ जीरोज की बात करें, सम ऑफ जीरोज की, तो आपको पता है किसके इक्वल होगा, तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट माइनस में और बाई में आपका एक्स का एक्स क्यूब का कोफिशिएंट, यही ना हो जाएगा। तो सम ऑफ जीरोज यानी कि a minus d A and A plus D, इन सब का सम किसके इक्वल होगा, minus three b by A के। तो आप देखो यहाँ डी से डी काट देंगे तो यहाँ थ्री ए इक्वल टू में क्या आ जाएगा, minus three b by A. तो ये आप यहाँ से काट सकते हो, यहाँ से ए का वैल्यू क्या आएगा, माइनस का बी बाई ए, समझे ना। तो ये ए आपका एक जीरो है इस पॉलिनोमियल का, देख रहे हैं ना जीरो है, तो ये इस पॉलिनोमियल को सेटिस्फाई करेगा ना, उसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि a is a zeros zeros of polynomial of polynomial of polynomial f x. Polynomial f x का ये जीरोज है, यानी कि यहाँ पे इस पॉलिनोमियल में अगर हम लोग ए पुट करेंगे तो उसका वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के। तो यहाँ पुट करो तो ए स्मॉल ए है, फिर ए का क्यूब, ठीक है, फिर आपका plus three b a square plus three c a plus d equal to में जीरो हो जाएगा। अच्छा, ए को हम लोग रिप्लेस कर देंगे माइनस बी बाई ए से, क्योंकि वो उसके इक्वल है। ए इक्वल टू क्या है, माइनस का बी बाई ए है, ठीक है। तो अब इसमें यहाँ पे रख देते हैं, तो ए इंटू में माइनस बी बाई ए का क्यूब, ठीक है, और फिर प्लस थ्री बी इंटू में माइनस बी बाई ए का स्क्वायर, ठीक है, अच्छा प्लस थ्री सी इंटू में minus b by A plus d equal to में जीरो, यही ना है। चलिए तो अब आगे यहाँ सिंप्लीफाई करते हैं। यहाँ माइनस का ए बी क्या हो जाएगा क्यूब और बाई में आपका ए क्यूब, तो एक ए से एक ए कट जाएगा, यहाँ ए स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद यहाँ ए स्क्वायर होगा तो प्लस में ही आएगा, यानी कि प्लस का थ्री, यहाँ बी स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ बी, तो बी क्यूब और बाई में आपका ए स्क्वायर, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा माइनस का माइनस का थ्री बी सी और बाई में ए और plus d equal to zero. तो यहाँ देखिए ये माइनस का b cube by a square है और यहाँ प्लस का three b cube by a square है, तो यहाँ सब्ट्रैक्ट करेंगे तो two b cube by a square minus three b c by a plus का डी इक्वल टू जीरो। तो यहाँ एलसीएम ले लेते हैं ए स्क्वायर, तो यहाँ टू बी क्यूब माइनस इसमें डिवाइड करेंगे ए आएगा, ए जाके ऊपर मल्टीप्लाई करेगा तो थ्री ए बी सी और प्लस इसके डिवाइड में यहाँ पे क्या है वन है डिनोमिनेटर में, इसमें डिवाइड करेंगे a square, a square into जा करेगा तो a square d equal to zero. तो ये जाके उधर मल्टीप्लाई करेगा तो जीरो हो जाएगा, बच जाएगा आपका क्या two b cube minus three a b c plus का a square d equal to zero. तो हमने वेरीफाई कर दिया, यहाँ प्रूव करके दिखा दिया, ना हमें प्रूव करना था। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, if the zeros of the polynomial f x, इस पॉलिनोमियल एफ एस का जीरो जो है वो ए पी में है। Find the value of k, k का वैल्यू निकालना है हमें, ठीक है। तो चलिए इसको देखते हैं। हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं कि let a minus d, a and a plus d are three zeros, three zeros of polynomial of polynomial polynomial fx equal to x cube minus twelve x square plus का थर्टी नाइन एक्स प्लस के, ठीक है। चलिए इसके ये थ्री जीरोज हैं इस पॉलिनोमियल के, तो हम लोग यहाँ पे ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं कि sum of zeros, sum of zeros क्या होता है आपको पता ही है, माइनस में एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट और बाई में एक्स का कोफिशिएंट। तो सम ऑफ जीरो यानी कि a minus d, a and a plus d, इन तीनों का सम जो होगा यहाँ ट्वेल्व हो जाएगा। यहाँ डी से डी कट जाएगा आपका थ्री ए इक्वल टू में ट्वेल्व, ये जाएगा डिवाइड में, तो ए का वैल्यू क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। तो ये ए का वैल्यू जो फोर आया है, ये ए आपका एक जीरो है इस पॉलिनोमियल का। तो हम लोग लिख सकते हैं कि हमारे पास जो ए है ये जीरोज है, इज अ जीरोज, हम लोग ऊपर ही सपोज किए हैं zeros of polynomial of polynomial of polynomial f x, polynomial का ये जीरोज है। तो हम लोग अगर एफ फोर का वैल्यू निकालें, ए का वैल्यू फोर ही ना आया तो वो किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के। तो इस इस पॉलिनोमियल में रख देते हैं एक्स की जगह फोर, तो हो जाएगा आपका कितना, फोर का cube minus twelve into four का स्क्वायर और प्लस में थर्टी नाइन इंटू में आपका फोर और प्लस के इक्वल टू जीरो। चलिए अब इसे आगे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका सिक्सटी फोर माइनस फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, तो फोर का स्क्वायर हो जाएगा सिक्सटीन और सिक्सटीन में ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना आ जाएगा वन नाइन्टी टू, ठीक है। और प्लस थर्टी नाइन में आप फोर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका आ जाएगा कितना वन फिफ्टी सिक्स और प्लस में आपका के इक्वल टू जीरो। तो आप इन दोनों को ऐड कर दो, वन फिफ्टी सिक्स को और सिक्सटी फोर को, तो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी हो जाएगा। और टू हंड्रेड ट्वेंटी में से आप वन नाइन्टी टू को घटाओगे तो ट्वेंटी एट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से के का वैल्यू क्या आ जाएगा आपका माइनस का ट्वेंटी एट, समझ गए। तो यही एक्सरसाइज में क्वेश्चन थे, मैंने सारे क्वेश्चन आपको बता दिए। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है आपका भारती भवन RAVIKANT SIR, भारती भवन RAVIKANT SIR.
RAVIKANT SIR और तीसरा चैनल है आपके RAVIKANT SIR के नाम से। तीनों को सब्सक्राइब कर लेंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे। इससे रिलेटेड नोट्स के लिए गूगल पे जाकर सर्च करेंगे W W W dot RAVIKANT SIR dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जाके पाथ फाइंडर क्लासेस छपरा को लाइक एंड फॉलो करना नहीं भूलेंगे। Thanks for watching the video.